हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं smart study में सत्येंद्र सिंह आपका स्वागत करता हूं और एक बार फिर लेकर हाजिर हूं आपके लिए हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको एक एक क्वेश्चन पर ध्यान देना है। आंसर के लिए आपके पास केवल पाँच सेकंड का समय होगा। पाँच सेकंड में आपको आंसर सोच लेना है। ठीक है दोस्तों, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन है। चार ऑप्शन आप, आपके सामने है, स, छ, ल और है। दोस्तों फटाफट पाँच सेकंड का समय आपके पास। क्या हो जाएगा इसका आंसर? छह छाता, मतलब छेगा। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा यहाँ पर। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नंबर दो है, निम्न में कौन एक तद्भव शब्द है? तत्सम और तद्भव आपने पढ़ा ही होगा। ऑप्शन चार आपके सामने है, अग्नि, आदमी, स्टेशन और आम। बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा? तद्भव शब्द है, तद्भव शब्द बताना है हमें खाली। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे हो जाएगा आम। आम क्या है हमारा? एक तद्भव शब्द है। ठीक है दोस्तों, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है, पतंग शब्द का पर्यायवाची है। चार ऑप्शन इसमें भी, चिड़िया, सूर्य, कीट और यह सभी। तो दोस्तों पतंग शब्द का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? यह सभी, मतलब ये सारे ही सारे पतंग शब्द के पर्यायवाची हैं। कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों, अगर आपको टाइम कम लग रहा हो तो वीडियो को रोक के आप दोबारा देख लेना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, निम्नलिखित में राग शब्द का विलोम क्या होगा? राग शब्द का विलोम क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन आपके सामने, विराग, अनुराग, ईर्ष्या और द्वेष। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विराग। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पाँच आपकी स्क्रीन के ऊपर, हवन की सामग्री के लिए एक शब्द क्या होगा? ऑप्शन है छवि, हवि, कुंड या रवि। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट, हवि। हवन की सामग्री को क्या बोलते हैं हम? हवि, ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा, हिमालय पर निवास करने वाला के लिए एक शब्द है। हिमालय पर निवास करने वाले के लिए हम एक शब्द क्या लिख सकते हैं? हिमवतिक, हिमवतन, हेमू या फिर हिमालय। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सात है हमारा, आलोक का सही अर्थ क्या है? आलोक का सही अर्थ क्या है? प्रकाश, अंतरिक्ष, सुनसान या फिर स्वर्गलोक। तो बड़ा ही इजी क्वेश्चन है, आलोक का सही अर्थ क्या होता है? प्रकाश। प्रकाश को ही हम आलोक बोलते हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है हमारा, लिंग किस भाषा का शब्द है? लिंग किस भाषा का शब्द है? हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत या फिर जर्मन। तो दोस्तों ये लिंग संस्कृत भाषा का शब्द है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, निम्नलिखित में कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? चार ऑप्शन आपके सामने, नमक, जीरा, पीपल या फिर दाल। बताइए दोस्तों, सोचिए दिमाग में। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा नमक। नमक हमारा स्त्रीलिंग वर्ड है, बाकी कोई भी स्त्रीलिंग नहीं है। जैसे बोलते हैं ना नमक की थैली, नमक की थैली मतलब स्त्रीलिंग हो गया, नमक का थैली तो नहीं होता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस की तरफ चलते हैं हम। क्वेश्चन नंबर दस है हमारा, किस संज्ञा का बहुवचन रूप नहीं होता? किस संज्ञा का बहुवचन रूप नहीं होता? तो यहाँ पर हम हमारा ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, द्रव्यवाचक संज्ञा। कोई कंफ्यूजन नहीं दोस्तों, अगर आपको टाइम कम लग रहा हो तो वीडियो को रोक ले, रोक लेना और रोक कर ही आंसर लगा देना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आ गया हमारा, घोंसले से पक्षी निकला, इस वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? चार ऑप्शन आपके सामने, करण, अपादान, संप्रदान या फिर अधिकरण। दोस्तों बताइए आंसर क्या हो जाएगा। अब देखो, घोंसले से पक्षी निकला, अपादान में क्या होता है? अपादान में होता है से का यूज होता है अलग होने के अर्थ में। घोंसले से पक्षी निकला मतलब वो है घोंसले से अलग हो गया, इसका मतलब यहाँ पर अपादान कारक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, निम्नलिखित में किस शब्द का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है? तो दोस्तों चार ऑप्शन है इसमें भी, घर, भवन, प्राण और पत्नी। यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, प्राण, क्योंकि प्राण निकल गए। इस तरह से अगर हम इसको एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, प्राण निकल गए तो बहुवचन की तरह यूज हो रहा ना ये, इसका मतलब हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, वहाँ वर्षा हुई होगी, इस वाक्य में कौन सा काल प्रकट होता है? संदिग्ध काल, संभाव्य काल, अपूर्ण वर्तमान काल या फिर पूर्ण भूतकाल। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी, संभाव्य काल, यानी कि संभावना है एक तरह से, वहाँ वर्षा हुई होगी, होगी वर्ड आ गया यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन है हमारे पास पाँच, चार, छः या फिर सात। अब देखो सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? छह भेद होते हैं। मैं आपको बता देता हूँ, पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक, ये हमारे छह टाइप के सर्वनाम होते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पर राइट। ठीक है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है हमारा, विशेषण शब्द मतलब विशेषण किस शब्द की विशेषता बताते हैं? चार ऑप्शन, संज्ञा, सर्वनाम, संज्ञा तथा सर्वनाम या फिर क्रिया। अब देखो आपने पढ़ा होगा बचपन में, अभी भी पढ़ा होगा, विशेषण किस शब्द की विशेषता बताते हैं? संज्ञा तथा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा, संज्ञा तथा सर्वनाम। ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं हम। Thanks for watching. Smart study की ओर से आपका एग्ज़ाम अच्छा जाए। और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करना नहीं भूलिएगा, और जहाँ तक हो सके शेयर करो वीडियो को, और जो लोग नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। इससे क्या होगा, इससे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहेंगी। ठीक है दोस्तों, सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बाय बाय, टेक केयर।